जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel naukari tak पे। मैं पुनः उपस्थित हूँ एक नए वीडियो में, और ये वीडियो आपको पता है आज ये वीडियो तो मैं आज ही बना रहा हूँ, लेकिन चूँकि रात के ये अभी समथिंग मेरे मोबाइल में बज रहा है ग्यारह, कितना बज रहा है, तेईस बज रहा है, यानी ग्यारह बज रहा है, रात के सवा ग्यारह में हम शूट कर रहे हैं। ये वीडियो आपको सुबह में मिलेगा, देख लीजिएगा। चूँकि आपके बहुत सारे कमेंट है, उस कमेंट पे आधारित ये वीडियो है। जितने भी सीटेट में आप जितना कमेंट किए, चूँकि सभी का कमेंट मैं देखता हूँ, और उस कमेंट को एक वीडियो में, चूँकि अब भी कहीं ना कहीं समस्या है, तो अगर मुझसे पूछ रहा है इसका मतलब है कि वीडियो आपको अच्छा लगा और समझ में आया। चलिए ज़्यादा बात नहीं करते हुए, आपको ये पता है सीटेट का वेबसाइट है, इतना तो पता ही है। गूगल में जा जाके सीटेट डालना है, खुलेगा ctet dot N I C dot in, इस तरह का खुलेगा। इसके बाद अगर कहीं नहीं जाना है तो ऊपर में ही दिखेगा। देखिए हम यहाँ बताने का प्रयास करते हैं, देखिए ये छोड़िए, देखिए है ना लॉगिन, ये देखिए ऐसे स्लाइड कीजिएगा अपने मोबाइल में भी तो दिख जाएगा लॉगिन सीटेट दिसंबर 2022। बहुत सारे लोग पूछे हमसे कमेंट में, सभी का कमेंट लेते हैं। वीडियो फिर हम बोल रहे हैं लंबा हो सकता है, रीजन है चूंकि कमेंट पे आधारित हम वीडियो बना रहे हैं। आप प्रत्येक चीज़ पे अलग अलग वीडियो बनावे तो फिर समझ में नहीं आता किनका कमेंट ले किनका नहीं ले, ठीक है। तो आप अपने कमेंट का इंतजार कीजिए और वीडियो में बने रहिए। बहुत सारा अभ्यर्थी ये बोले हैं आ, कि सर क्वेश्चन साथ में नहीं दे रहा है, सर क्वेश्चन साथ में नहीं दे रहा है, मतलब वो समझ नहीं पाए, यानी आंसर कैसे करें डाउनलोडिंग। तो सबसे पहला काम है, या तो ऊपर में ही दिखेगा लॉगिन सीटेट दिसंबर। आपको अगर नहीं पता है कैसे निकाले आंसर की, तो आप कैफे चले जाना, साइबर कैफे, और नहीं तो अपने से हम बता रहे हैं। आप क्या करना, ये लॉगिन सीटेट दिसंबर बाईस, और नहीं पता तो नीचे आइए, यहाँ आइएगा नीचे, नीचे गूगल में खोलिएगा कैंडिडेट एक्टिविटी, पहले देखिए स्क्रीन पर दिख रहा है आपको जी, कैंडिडेट एक्टिविटी में, कैंडिडेट एक्टिविटी में एक सेक्शन है लॉगिन सीटेट दिसंबर 2022। चूंकि एग्जाम पिछले साल दिसंबर में स्टार्ट हुआ था 28 दिसंबर से, तो आपका सीटेट दिसंबर इस पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है, इस पर क्लिक कीजिए, और नहीं तो ऊपर आइएगा तो ऊपर में तिरंगा के ऊपर में दिखेगा लॉगिन सीटेट, इसको स्लाइड कीजिएगा तो फिर आपका चैलेंज भी कर सकते हैं, वो हम कल बताएंगे अच्छे से। अगर आपको चैलेंजिंग करना है तो, वैसे बहुत महंगा है चैलेंजिंग करना, क्योंकि एक क्वेश्चन पे चैलेंज करेंगे तो हज़ार रुपया लगेगा, और सीटेट चाहती ही नहीं कि चैलेंज करे। और या जो सीटेट का ओरिजिनल आंसर किया है वो भी यहाँ से कर सकते हैं। चलिए हम यहीं से करते हैं, इसको स्लाइड किए लॉगिन, लॉगिन सीटेट दिसंबर 2022 जैसे ही डालेंगे तो यहाँ पे जाके आप अपना आंसर की डाउनलोड करेंगे। हम फिर से बोल रहे हैं, ये वीडियो हम लाइव नहीं लाए क्योंकि लाइव में बहुत सारा उल्टा सीधा बोलने वाले लोग रहते हैं, इसीलिए इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा। फिर से हम बोल रहे हैं, तो क्या बोले, देखिए लॉगिन, लॉगिन सीटेट दिसंबर 2022, यहाँ, यहाँ पे जाइएगा, सीटेट दिसंबर 2021 है, ये 22 है, तो आप 22 में एग्जाम दिए तो 22 पे क्लिक कीजिए। देखिए शायद इससे नहीं होगा तो कोई बात नहीं, आप क्या कीजिए, नीचे आइए, नीचे ये यहाँ पे इस पे क्लिक कीजिए, ठीक है, ओके, ऐसा खुलेगा, ये तो पता है आपको। और यहाँ पे जाने के बाद अपना एप्लीकेशन नंबर, अगर एप्लीकेशन नंबर खो गया है, मान लीजिए आपका एडमिट कार्ड गुम हो गया, नहीं पता, तो फिर भी इसका उपाय है, यहाँ देखिए, है ना, अगर मान लीजिए किसी का एडमिट कार्ड खो गया, ठीक है, फिर भी नहीं घबराना है, चूंकि एप्लीकेशन नंबर चाहिए, नहीं पता है तो फॉरगॉट password पे क्लिक कीजिएगा, निकाल लीजिएगा। एप्लीकेशन नंबर पता है, password भूल गए, password क्या है, बहुत सारे लोग बोले हैं कि सर password क्या डालेंगे, तो जब आपने ऑनलाइन फॉर्म का अप्लाई किया था सीटेट का, जब ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई किए तो उस समय एक मोबाइल नंबर भी दिए होंगे, ठीक है, और उसी मोबाइल पे आपका password आया होगा, यूजर नेम और password याद कीजिए, नहीं याद है फिर भी घबराने की जरूरत नहीं है, बस आपके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए, जो मोबाइल ऑनलाइन जब किए उस समय वाला मोबाइल, चूंकि जब नया password बनाइएगा तो उससे पहले फॉरवर्ड password करना होगा, उसके बाद आप एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालेंगे। जैसे मान लीजिए एप्लीकेशन नंबर ये है तो हम ये डालें, फॉरवर्ड password करके हम उस मोबाइल पे जो मोबाइल नंबर डाले थे वही मोबाइल ले जाइएगा कैफे में, और वहाँ पे ओटीपी आएगा, फिर नया password बना लीजिए। उसके बाद फिर एप्लीकेशन नंबर तो है ही एडमिट कार्ड में, वो डालिए, और जो नया password जिनका गुम हो गया है, जो बनाए हैं, तो यहाँ पे डाल के फिर साइन इन कर लीजिए। अगर फिर भी समझ में नहीं आ रहा है, आप कुछ मत कीजिए, आप अपने नज़दीकी साइबर कैफे में जाइए, जहाँ से ऑनलाइन फॉर्म भरे होंगे वो सब कर देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। फिर भी हम बताते हैं। चलिए मान लीजिए एप्लीकेशन नंबर मेरा कितना है, किन्हीं का double two one double zero one two nine double zero दो, ठीक है। password, password भी डाल लेते हैं, password डालते हैं, ठीक है। <coughs> सॉरी सर्दी हो गया है, आप लोग मैनेज कीजिएगा। पृथ्वी हो गया, डाले password. इसके बाद सिक्योरिटी पिन है, ये तो बताई है, ये सब बताने की आपको इतने तो आप भी समझदार हैं, और हम कुछ ज़्यादा ही बेस में चले जाते हैं, हमें लगता है कभी-कभी कुछ ज़्यादा समझाने लगते हैं आप लोग को। चलिए मैनेज कीजिएगा।
ठीक है, डाल दिए, साइन इन कर दिए। साइन इन करने के बाद बहुत सारे अभ्यर्थी का ये भी प्रश्न था कि सर ठीक है ये आपका खुल गया, इसमें आपका जो भी नाम है नाम आएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर कंप्लीटेड था, एप्लीकेशन फॉर्म सही था, चलिए इस पे नहीं, ये क्या है, ये ये व्यू क्वेश्चन पेपर रिस्पॉन्स, ये है क्या? इसमें दो चीज दिया है, एक दिया CTET language 1 Hindi, language 2 English. जब आप पेपर 1 जो भरे होंगे उसमें दो पेपर एक्स्ट्रा था, एक सीडीपी मैथ ईवीएस, एक LANGUAGE 1 और LANGUAGE 2। पेपर 1 में यहाँ लिखा है ना पी वन, यानी पेपर 1 की बात कर रहा है ये, इस चीज को समझिए। तो पेपर 1 में आपने यानी पेपर 1 का एग्जाम दिया है, मान लीजिए पेपर 2 आपने नहीं दिया, तो बस इसी को डाउनलोडिंग करना है। इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका, आप जो पेपर 1 दिए होंगे वो खुल के आ जाएगा। जैसे देखिए ऐसे खुलेगा, ये देखिए, ये देखिए, जब आप पेपर 1 पे क्लिक कीजिएगा, यहां समझिए, जब भी पहला प्रक्रिया, ये दो चीज है, है ना, दो चीज, तो इसका मतलब हुआ जिसने भी पेपर 1 दिया है या दोनों दिए हैं तब तो अलग-अलग दोनों डाउनलोड कीजिए। ये है क्या? ये रिस्पॉन्स है, व्यू क्वेश्चंस पेपर रिस्पॉन्स। इसका मतलब हुआ कि आप, आप जो है पेपर 1 डाउनलोड कीजिए, जैसे ही इस पे क्लिक कीजिएगा, पी वन का मतलब हुआ पेपर 1, पी वन का मतलब क्या हुआ पेपर 1। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये खुलेगा। देखिए मान लीजिए ये कुछ भी है, ये मेरा नाम हो गया, मैंने भी एग्जाम दिया था तो ये मेरा नाम हुआ। और देखिए एग्जाम डेट, एग्जाम डेट 29 को था और सुबह 9 बजे मॉर्निंग शिफ्ट में था, पेपर 1 दिए, तो ये आपका पेपर 1 का आंसर हो गया। प्रिंट भी करा सकते हैं आप, प्रिंट करवा लेना कैफे जाके, प्रिंट करके निकाल लेना। ये आपने जो जवाब दिया वो है 150 क्वेश्चन पेपर 1 का। यानी जैसे देखिए ये क्वेश्चन हो गया, पहला क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सा स्थूल गत्यात्मक कौशल का उदाहरण है, तो ऑप्शन 4 ऑप्शन है, इसमें से मैंने जवाब दिया आंसर गिवन 4, यानी ऑप्शन नंबर 4 को मैंने, मैंने सही मारा है, यानी आपने क्या किया है वो इससे पता चल जाएगा ऑप्शन नंबर 4 से, यानी ऑप्शन नंबर 4 आपने मारा है। अब ये सही है कि नहीं ये कैसे मिलाएंगे, तो ये जो रिस्पॉन्स की हुआ ये आपका हुआ, जो आपने मारा है 150 ये आपका खुल के आएगा। फिर मिलाएंगे कैसे, तो ये देखिए हो गया, ये हो गया आपका रिस्पॉन्स, आपने जो एग्जाम में दिया वो। अब इसको चेक कैसे करेंगे, तो यहां से चेक कीजिए, ये, ये आपका फिर आपका प्रोविजनल आंसर की हो जाएगा जो सीटेट के द्वारा दिया गया है। सीटेट किस, किसको सही मानता है तो उसका अपना आंसर की, इसी को बोलते हैं प्रोविजनल। तो यहाँ से डाउनलोड कीजिएगा, ऐसे कीजिएगा आपका आ जाएगा। देखिए ये आपका खुल जाएगा। तो पेपर वन वाले जो भी हैं, कैसे डाउनलोडिंग करना अपना पेपर मैंने तो बता दिया और शायद आपको समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। तो इसमें आप देख लीजिए ये 28 है, चूंकि 28 को मेरा नहीं था तो आगे बढ़ना है, 29 को था तो यहाँ 29 आएगा सुबह 9:30 बजे, तो मॉर्निंग शिफ्ट यहाँ लिखा होगा, हो गया। और बाद बाकी तो हम समझाए हुए हैं, देखने में कोई दिक्कत नहीं है। तो आप अपना रिस्पॉन्स की पेपर वन दिए तो उसका फोटो कॉपी निकलवा लीजिए। पेपर वन की बात किए, अब चलते हैं पेपर टू, अब चलते हैं पेपर टू पे। चलिए ये हो गया पी पी वन, लास्ट में पी वन मतलब पेपर वन। और कुछ अभ्यर्थी पेपर टू भी दिए होंगे, पेपर टू भी, पी टू का मतलब पेपर टू, तो हम पेपर टू डाउनलोडिंग करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लिक किए, क्लिक करने के बाद आपका जैसे ही इस पे पेपर टू हम दिए थे, पेपर वन और पेपर टू दोनों दिए, पेपर टू जैसे ही पेपर टू पे क्लिक करेंगे तो आपका ये खुल जाएगा। देखिए ऐसा खुलेगा। और पेपर टू क्या, ये मेरा उनतीस को था, अढ़ाई बजे से था, यानी इवनिंग में था। तो ये रिस्पॉन्स शीट जो है ये आपका हुआ, एक से लेकर डेढ़ सौ तक क्वेश्चन आपने जो मारा है वही आएगा, कोई अलग से नहीं है। कैसे देखिएगा, देखिए क्वेश्चन आईडी वन है, क्वेश्चन नंबर वन इंग्लिश हिंदी दोनों में है। तो ये देखिए इसके चार ऑप्शन है, तो मैंने क्या जवाब दिया, तो आंसर गिवन यानी मेरे द्वारा जो दिया गया वो ऑप्शन नंबर तीन को मैंने टिक मारा था ऑनलाइन में। ये रिस्पॉन्स की में जैसा मैंने किया वही आएगा, कोई सीटेट अपने मन से नहीं करेगा। अब इसका मिलान किससे करेंगे, तो मिलान कीजिएगा भैया, इसका फिर आंसर की है, ये आपके सामने है ना, देखिए आपके सामने तो है ही है, देखिए इससे मिलान कर लेना है। ये आपका प्रोविजनल आंसर की, प्रोविजनल क्या होता है, जो सीटेट के द्वारा दिया गया आंसर की है, सीटेट इसको सही मानता है बस। अब कैसे देखना है वो तो हम बताए हैं, LANGUAGE 1 LANGUAGE 2 कैसे देखना है, बाद बाकी आप देख लीजिएगा, जिस भी डेट में एग्जाम होगा और जिस शिफ्ट में होगा वो देख लीजिएगा। कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता अब कोई दिक्कत होगा। तो मुझे क्या समझाना था, मुझे यही समझाना था, क्या भैया, ये हमें ये समझाना था, ये बस इतना। ये है क्या, क्योंकि ये जब खुल के आएगा, जब लॉगिन आईडी लॉगिन कीजिएगा, एप्लीकेशन नंबर password डाल के, तो आपके सामने ये आएगा। तो इसका कोई मतलब नहीं है, इसका ये क्या है ये, तो हाँ इन दोनों में से कौन ले, तो ये पेपर वन हुआ, ये पेपर टू हुआ। अगर आपने पेपर वन दिया है पेपर टू नहीं, तो ये आपका हुआ। अगर पेपर टू भी दिए हैं साथ में तो पेपर टू भी अलग से डाउनलोड कीजिए, ये आपका अपना हुआ, जो आपने फॉर्म में जो ऑनलाइन में भरा वो निकल जाएगा। अब मान लीजिए कोई पेपर वन नहीं दिए तो बस पेपर टू डाउनलोडिंग करेंगे। यही हुआ अपना शिफ्ट।
कैसे देखना है आपको समझ में आ गया, मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको समझ में आ गया होगा। बस अभी वाला हम आपको ये बताने का प्रयास किए हैं आखिर ये है क्या, ठीक है। अब दिक्कत तो नहीं होगा। password कैसे डाले, कैसे देखें, ये है क्या, व्यू क्वेश्चन पेपर ये है क्या, इसको हम समझाने का प्रयास किए हैं। और बाद बाकी इसमें एक और प्रश्न है, हम उनको भी लेने का प्रयास करते हैं कि सर कहीं कहीं क्या हुआ है, कहीं कहीं क्या हुआ है, मेरे पास कमेंट भी आया है कि सर किसी किसी क्वेश्चन के आंसर में <clears throat> किसी किसी क्वेश्चन के आंसर में चूंकि ऑप्शन तो चार होता है, एक दो तीन चार, आप किसी ऑप्शन पे तो टिक मारे होंगे तीन, लेकिन वहां पे दिख रहा है नौ, नाइन दिख रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? तो नाइन का मतलब ये हुआ अगर जिस क्वेश्चन के आंसर में नौ दिया हुआ है आंसर की में, जो सीटेट के द्वारा जो जारी आंसर की है उसमें वन टू थ्री फोर ये चार ही ऑप्शन होता है, ये चार ऑप्शन ना देके नाइन दिया हुआ है, इसका मतलब ये होता है कि आपको वो क्वेश्चन, वो क्वेश्चन गलत है, वो क्वेश्चन गलत है। तो उसके बाद क्या होगा, तो इसका जो मार्क्स है सबको कॉमन मिलेगा, यानी इसका आपको एक मार्क्स जो है, एक मार्क्स, वन मार्क्स सबको दे दिया जाएगा। तो इसके लिए घबराना नहीं है, ठीक है। नाइन का मतलब आप नहीं घबराइएगा, सभी को उसका मार्क्स मिलेगा। अगर किन्हीं का नवासी बन रहा है, मान लीजिए नवासी, और जनरल से और नब्बे पर पास है, तो एक नंबर कट रहा है, तो समझ लीजिए अगर ऐसा ऑप्शन था तब आपको एक मार्क्स जुट जाएगा, नब्बे मिल जाएगा और आप सीटेट पास हो जाएंगे। चलिए, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।